फार्टस बॉबी देओल ने बर्थडे पर दी शांदार पार्टी सलमान खान से लेकर जहीर खान तकने की शिरकत बॉबी देओल ने 27 जनवरी को अपने 50 वे बर्थडे पर शांदार पार्टी का आयोजन किया ये पार्टी बॉबी देवल के घर पर रखी गई थी। बॉबी की पार्टी में शामिल होने के लिए बॉलिवुड के कई बड़े सितारे पहुँचे थे। इसमें सल्मान खान, अजेद देवगन, डेजी शा से लेकर सोहेल खान जैसे सितारे नदर आए। सोहेल अपनी गरल प्रेंड जोर्जिया इंड्रियानी के साथ पहुँचे थे। इन स्टार्ज के आलावा रावल देव भी बॉबी की पार्टी में नजर आए। बॉलिवुड स्टार्ज के आलावा क्रिकेटर जहीर खान ने भी पार्टी में शिरकत की। चंकी पांडे अपनी पतनी के साथ पहुँचे थे वहीं बॉबी के घर के बाहर इश्टा दत्ता, साकिब सलीम, वत्सल सेट और विंदूत दारा सिन को भी स्पोर्ट किया गया बता दें कि बॉबी देओल ने सल्मान खान की फिल्म रेस टीन से चार साल बाद फिल्मों में वापसी की थी फिल्म फ्लॉप रही लेकिन बॉबी के काम को लोगों ने सराहा था इन दिनों बॉबी के पास एक ही फिल्म है हाउस फुलचार बॉबी के अलावा हाउस फुलचार में अक्षे कुमार, रितेश देश मोख, राणा डगुत्ती और चंकी पांडिय जैसे स्टार्स ली है फिल्म को फरहाद समझी ने डायरेक किया है वही प्रोडियूसर साजेद नाडियार्ड वाला है बॉबी के बर्थडे पर उनके बड़े भाई सनी ने सोशल मीडिया पर एक फोटो भी शेयर की उन्होंने बॉबी और आरेमन के साथ फोटो शेयर करते हुए लिखा में बॉब्स बर्थडे घर में बॉबी को प्यार से बॉब कहा जाता है तस्वीर में सनी बॉबी और आरेमन को गले लगाए हुए नजर आए पापा धरमेंदर ने भी बॉबी को बर्थडे विश करते हुए लिखा है मेरा बॉब पचास का हो गया है उसके मुस्कुराते हुए मासूम चेहरे को देखे है इससे कुछ और ही पता चलता है जन्म दिन की बधाई तुम्हें प्यार, खुश, स्वस्थ और मस्बूत रहो